Hello everyone, this is Siddharth Patel, welcome to Magnet Brains. Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आपको क्लास केजी से लेके class 12 तक पढ़ाया जाता है और यहाँ पे जितने भी वीडियोस हैं वो सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं। सो, यहाँ पे ऐसा नहीं होता है कि आपको दो चैप्टर फ्री में देने के बाद हम लोग आपसे कोई फ़ी चार्ज करते हैं, आपको कोई सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है। यहाँ पे जितने भी वीडियोस मिलेंगे वो सारे वीडियोस <coughs> आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे। और ये है Magnet Brains की पूरी ह्यूमैनिटीज़ की टीम जो कि जोरों शोरों से मेहनत करती है आप लोगों के लिए वीडियोस बनाने के लिए, सो that आप इन वीडियोस को देख के एग्जाम्स में बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकें और अपने माँ बाप का नाम रोशन कर सकें। आज के इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, हम लोग पढ़ने वाले हैं target area planning के बारे में। हम लोग planning and sustainable development in Indian context, जो कि आपकी बुक है इंडिया पीपल एंड इकोनॉमी, उसका पढ़ रहे थे और उसमें मैंने आपको बहुत सारी चीजें प्लानिंग से रिलेटेड बताई थी। अब इसमें जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे हम लोग कुछ समय बाद आएंगे एज पर our discussion, जैसा कि मैंने आपको बताया था फर्स्ट वीडियो में ही। अभी हमारा जो फोकस है वो फोकस मेनली प्लानिंग पे सबसे ज्यादा है कि प्लानिंग क्या होती है। और मैंने आपको प्लानिंग का हमने एक छोटे से एग्जाम्पल से शुरू किया था कि आप अपने दिन का भी पूरा प्लान करते हैं कि मुझे क्या-क्या करना है, क्या नहीं करना है, या आप अपने लाइफ में थोड़ी सी <coughs> प्लानिंग करते हैं कि मैं ऐसा करूंगा, मुझे ये ग्रेजुएशन करना है, मुझे सिविल सर्विसेज की तैयारी करनी है। तमाम तरीके की ये डे टू डे लाइफ में हम लोग ये सारी चीजें करते ही हैं। लेकिन अब हम हमें बात करनी है प्लानिंग इन इंडियन कॉन्टेक्स्ट। तो इंडिया में कैसे अभी तक डेवलपमेंट हुआ है और जो, <coughs> जो भी डेवलपमेंट हुआ है वो वो प्रॉपर प्लानिंग की वजह से हुआ। आप लोग जितना भी डेवलपमेंट देखते हैं उसमें पूरा प्रॉपर प्लानिंग होती है। तो इन सब की वजह से पूरा क्या है, इंडिया डेवलप हुआ है। ठीक है, तो इंडिया में पहले फाइव ईयर प्लान बनते थे प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा। अब प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया को किसने रिप्लेस कर दिया है, नीति आयोग ने कर दिया है। तो ये सारी चीजें हम लोग पढ़ चुके हैं। अब बेसिकली हम लोग समझते हैं target area planning को। <coughs> तो target area planning में हम आप क्या समझें, अगर अब मैं इस टॉपिक पे ही जाऊं, target area planning मतलब आप किसी एक एरिया को टारगेट कर रहे हो, आप वहां पे प्लान कर रहे हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कुछ पहाड़ में ये गांव वगैरह है, तो इस गांव पे हमने टारगेट किया है और यहाँ पे हम प्लान कर रहे हैं कि यहाँ पे रोड अच्छे बने, यहाँ पे वो मोबाइल का नेटवर्क अच्छे से रहे, इंटरनेट कनेक्टिविटी अच्छे से रहे, स्कूल रहे, हॉस्पिटल रहे, हेल्थ केयर सिस्टम रहे। ठीक है, सो हम ये पूरा प्लानिंग कर रहे हैं। तो target area planning करने की क्यों आवश्यकता पड़ी है, <coughs> इसको अगर हम देखें तो इंडिया बहुत बड़ी कंट्री है। अगर हम देखें तो जो अनइवन वाली चीज होती है कि यहाँ पे चीजें जो होती है वो अनइवन वे में होती है। जैसे ये इंडिया है तो इंडिया में हम लोग देखते हैं कि यहाँ अगर मुंबई है तो मुंबई में डेवलपमेंट बहुत अच्छा है, यहाँ पुणे में डेवलपमेंट बहुत अच्छा है, लेकिन महाराष्ट्र के जो कुछ रीजन ऐसे होंगे जहाँ डेवलपमेंट इतना अच्छा नहीं होगा। सो हम क्या देखते हैं, बहुत बड़ी कंट्री है, बहुत डाइवर्सिटी है, अलग अलग क्लाइमेटिक कंडीशन है, उस हिसाब से यहाँ पे कुछ जगह पे अच्छे से प्लानिंग, कुछ जगह पे अच्छे से प्लानिंग या अच्छे से डेवलपमेंट नहीं हो पाया। जैसे कि अगर हम यहाँ पे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में जाएंगे तो अगर हम <coughs> नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में देखेंगे तो यहाँ नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में क्या होता है, यहाँ नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में हमने देखा कि यहाँ पे रिसोर्सेज बहुत है। यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो रिसोर्सेज हमें देखने को बहुत मिलेंगे, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पे यहाँ पे डेवलपमेंट नहीं हो पाया है। यहाँ पे डेवलपमेंट क्यों नहीं हो पाया है? क्योंकि यहाँ पे टेक्नोलॉजी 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 में ये लोग पीछे रह गए हैं। और यहाँ जब भी अगर हम लोग आज की तारीख में डेवलपमेंट की बात करते हैं तो टेक्नोलॉजी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आज की तारीख में हम लोग डेवलपमेंट की बात करेंगे तो टेक्नोलॉजी सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, ठीक। तो जरूरी नहीं है कि जहां रिसोर्सेज होंगे वहां अच्छे से डेवलपमेंट भी होगा। डेवलपमेंट वहां होगा जहां पे अच्छा कोई निवेश करेगा, जहां पे टेक्नोलॉजी का अच्छे से इन्वेस्टमेंट होगा, ठीक। तो बहुत बहुत सारे शहरों में आप देखते हो कि वहां रिसोर्सेज नहीं है, लेकिन वहां क्या हो रहा है, रिसोर्सेज वहां पे उपलब्ध करवा दिए जाते हैं क्योंकि वहां टेक्नोलॉजी है, वहां पे लोग हैं, ठीक। सो target area planning में यह होता है कि कुछ एरियाज आइडेंटिफाई किए जाते हैं जहां पे डेवलपमेंट कम हुआ है और उन एरियाज को टारगेट किया जाता है। The planning process has to take a special care of of those areas which have remained economically backward. जो इकोनॉमिकली बैकवर्ड एरिया रह गए हैं, कोशिश ये करना है कि वहां पे अच्छे से प्लानिंग की जाए। <coughs> As we know, the economic development of a region depends upon its resource base, but sometimes resource rich region also remain backward. हमेशा हम ये देखते हैं कि जहाँ रिसोर्सेज बहुत होते हैं वहाँ क्या होता है, वहाँ डेवलपमेंट हो जाता है। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि कई जगह पे रिसोर्सेज होते हैं उसके बावजूद वहाँ डेवलपमेंट नहीं हो पाता है, ठीक है। Economic development requires technology, economic development requires technology as well as investment या investment beside resources. With the planning experience of about one and a half decades, it was realized that regional imbalances in economic development were getting, ठीक है। हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं, हमने यहाँ पे ये देखा है कि इंडिया का इतना जो प्लानिंग एक्सपीरियंस है उसमें हम लोग ये देख रहे हैं कि रीजनल इम्बैलेंस देखने को मिल रहा है। रीजनल इम्बैलेंस इम्बैलेंस मतलब यही समझो कि महाराष्ट्र में मुंबई और पुणे बहुत डेवलप है, लेकिन वो गांव इतने डेवलप नहीं है। तो हमने यहाँ क्या देखा, रीजनल इम्बैलेंस देख रहे हैं कि कुछ एरिया तो डेवलप है लेकिन ये वाले जो एरिया है या ये वाला जो एरिया है ये डेवलप नहीं है। तो ये रीजनल इम्बैलेंस देखने को मिल रहा है। तो इसको <coughs> हमारी सरकार ने सोचा कि इसे सुधारना होगा, इसे ठीक करना होगा। क्लियर है, ये वाली चीज आपको यहां पे समझ में आ गई है। Now in order to arrest the accentuation of the regional and social disparities, the Planning Commission introduced target area and target group approaches to the planning. यहाँ पे क्या है, ये देखने के बाद कि जो रिसोर्सेज है वो एक जगह पे इकट्ठे हो रहे हैं, वो एक जगह पे क्या हो रहे हैं, एक जगह पे वहां पे इकट्ठे हो रहे हैं, तो प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया ने target area planning का शुरुआत की, ठीक है। प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया ने कुछ कुछ एरिया को टारगेट किया और <coughs> उन एरिया को उन और वहां पे फिर डेवलपमेंट किया, क्योंकि हम लोग देख रहे थे कहीं कहीं रिसोर्सेस एक जगह अक्यूमुलेट हो रहे थे, ठीक है, वहां एक जगह अक्यूमुलेट हो रहे थे, तो उनको कहीं ना कहीं हमें डिस्ट्रीब्यूट करके दूसरे एरियाज में भी प्लानिंग करनी पड़ेगी। Some example of programs directed towards the development of target areas. अब कुछ कुछ एग्जाम्पल्स हैं यहाँ पे कि target area planning कैसे हुई और इन एग्जाम्पल्स को हम लोग कमिंग वीडियोस में डिटेल में समझेंगे। जैसे drought prone area development programme, जिन एरियाज में बहुत ज्यादा ड्रॉट और बहुत ज्यादा <coughs> पानी और इन सब की शिकायत रहती है, वहां पे drought prone, drought prone area development programme चलाया गया। कमांड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाया गया, हिल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाया गया, डेजर्ट एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाया गया कि जहां पे, अ, डेजर्ट है वहां डेजर्ट एरिया, जहां पे पहाड़ है वहां पे डेवलपमेंट नहीं हो रहा तो वहां पे हिल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम। तो अलग-अलग टोपोग्राफी के हिसाब से अलग-अलग प्लानिंग बनाई गई। जैसे यहाँ पे हम क्या देखते हैं, यहाँ पे हमने ये देखा जैसे <coughs> सॉरी कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में बहुत ज्यादा हिल है तो यहाँ पे अलग अप्रोच रखी। वहीं अगर हम यहाँ जाएं, राजस्थान के टुवर्ड जाएं, तो यहाँ डेजर्ट वाले एरिया में हमें कुछ अलग अप्रोच रखनी पड़ेगी, ठीक है। जो यहाँ पे प्लेन्स हैं, ठीक है, मध्य प्रदेश, बिहार, जो यहाँ पे हम जो प्लेन्स देख रहे हैं, इन प्लेन्स में हमें अलग अप्रोच रखनी पड़ेगी। तो हर एरिया की, हर जगह की अलग-अलग प्लानिंग अप्रोच फिर सरकार ने बनाना शुरू करी, जिससे कि देश का डेवलपमेंट अच्छा हो सके। Clear? These are the example of target, target group program, marginal farmer development agencies, small farmer development agencies. अब क्या है, टारगेट ग्रुप्स को भी टारगेट किया जा रहा है। जैसे जो किसान भाई है, ठीक है, जो छोटे-छोटे फा-, फार्मर्स है या जिनका प्रोडक्टिविटी बहुत कम हो रही है, तो वहां पे भी टारगेट किया जा रहा है। जो छोटे-छोटे फार्मर्स है, जो मार्जिनल फार्मर्स हैं, उनको टारगेट किया जा रहा है कि उनकी प्रोडक्टिविटी बढ़े और उनके पास में रुपए अच्छे आए। तो यहाँ पे भी क्या कर रहे हैं, यहाँ पे एकदम सीधा टारगेट कर रहे हैं कि जो छोटे-छोटे किसान हैं हम उनको टारगेट करें। तो ऐसे करके किसी ग्रुप को टारगेट किया जा रहा है। <coughs> इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल आप कैसे समझेंगे, आपने देखा होगा कि आपके स्कूल में कई बार एक्स्ट्रा क्लासेस होती है और कई बार एक्स्ट्रा क्लासेस में क्या होता है कि जो बच्चे थोड़े से पढ़ने में कमजोर रहते हैं उन्हें जरूर बुलाया जाता है या सिर्फ उनके लिए एक्स्ट्रा क्लास होती है। तो वो क्यों होता है, क्योंकि उस ग्रुप पे टारगेट कर रहे हैं ताकि उनके मार्क्स अच्छे आ पाए, उन पे थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट डालें ताकि वो अच्छा मार्क्स स्कोर कर सकें। तो वैसे ही जो फार्मर्स है इन पे टारगेट किया जा रहा है ताकि इनकी प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्टिविटी बढ़े। वैसे ही जो हिली एरियाज है उस पर टारगेट किया जा रहा है ताकि वहां पे डेवलपमेंट हो। तो ऐसे हम पर्टिकुलर ग्रुप, पर्टिकुलर सेक्शन पे टारगेट कर रहे हैं, पर्टिकुलर एरिया पे टारगेट कर रहे हैं ताकि वहां पे डेवलपमेंट हो सके। In the eighth five-year plan, special programs were designed to develop infrastructure in hill area, in hill areas, not hill, hill areas, northeastern states, tribal areas and backward areas.
<coughs> जो फिर जो एट्थ फाइव ईयर प्लान आया था उसमें क्या हुआ था कि हिल एरियाज, ट्राइबल एरियाज, इन पे अलग अलग डेवलपमेंट प्रोग्राम्स बनाए थे, तो इन पे अलग अलग टारगेट किया गया था। बहुत ही छोटा सा टॉपिक था target area planning. इसमें सिर्फ आपको इतना जाना जानना था कि यहाँ पे स्पेशली एरियाज को टारगेट किया जाता है। यहाँ पे क्या होता है, एरियाज को टारगेट किया जाता है सो that वहाँ पे डेवलपमेंट बहुत अच्छे तरीके से हो सके। सो Magnet Brains के वीडियोस आप लोग यूट्यूब से तो देख ही सकते हैं, बट बहुत बार ये होता है कि आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल पाते हैं, तो उसका सोल्यूशन भी Magnet Brains लेके आया है, वो है Magnet Brains की वेबसाइट। Magnet Brains की वेबसाइट पे पहुंचने के लिए सिंपली आप लोग गूगल पे जाइए, गूगल पे आप magnet brains डॉट कॉम लिख के सर्च पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप magnet brains डॉट कॉम लिख के सर्च पर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको नजर आएगा। नीचे दिया गया होगा एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज। यहाँ CBSE state board Hindi medium, NTSE olympiad English medium, सारी चीजें आपको Magnet Brains पर ही मिलेगी, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आप यहाँ पे सीबीएसई इंग्लिश मीडियम पे जाके टच करते हैं तो यहाँ पे आपको सारी क्लासेस ओपन हो जाएंगी। और सपोज कीजिए कि आप यहाँ पे class 12 पर जाके क्लिक करेंगे, तो जैसे ही आप class 12 पर क्लिक करेंगे, class 12 के सभी सब्जेक्ट के वीडियोस आपको यहाँ पे स्क्रीन पर नजर आ जाएंगे। और अगर आप थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको class 12 का geography नजर आएगा। और जैसे ही आप class 12 के geography पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको class 12 के geography के वीडियोस मिलेंगे, ncert बुक के अकॉर्डिंग मिलेंगे। यहाँ पे जो वीडियोस होंगे ये वीडियोस चैप्टर वाइज फॉर्मेट में होंगे, चैप्टर वाइज में भी टॉपिक वाइज वीडियोस अरेंज मिलेंगे। So it is up to you, अगर आप यूट्यूब से कंफर्टेबल है तो आप यूट्यूब से पढ़िए, लेकिन अगर आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल पा रहे हैं तो आप Magnet Brains की वेबसाइट से आप इन वीडियोस को एक्सेस कर सकते हैं या Magnet Brains के ऐप के माध्यम से आप इन वीडियोस को एक्सेस कर सकते हैं। साथ ही साथ आप लोगों के लिए एक और खुशखबरी है कि Magnet Brains ने अपना एक नया चैनल लॉन्च किया है जो कि Magnet Brains हिंदी के नाम से है। आप क्या करेंगे, आप इस चैनल को देखेंगे, अगर आप सर्च करेंगे तो चैनल आपको मिल जाएगा। और जो भी हिंदी मीडियम के स्टूडेंट है आप उन्हें इस चैनल को रिकमेंड कीजिए, क्योंकि यहाँ पे जितना भी कॉन्टेंट है वो सारा हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए, चाहे वो सीबीएसई से हो या स्टेट बोर्ड से हो, सभी सब्जेक्ट्स के वीडियोस उनको यहाँ पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल मिलेंगे। Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे क्लास केजी से लेके class 12 तक पढ़ाया जाता है और यहाँ पे जितने भी वीडियोस है वो सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। सो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियोस को शेयर कीजिए, Magnet Brains के बारे में बताइए, अपने स्कूल, कॉलेज, ट्यूशन भाई बहनों को बताइए। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।